बिज्वाय दिवशेर अनेक अनेक अभिननदन आर पोष पारवनेर चुभेच्छा आज सारी दुनिया वर्चुल समिट्स कर रही है लेकिन आपके और मेरे लिए ये माध्यम नाया नहीं है कई वर्षों से हम वीडियो के माध्यम से बात्चित कर रहे हैं कई बार हमने वीडियो के माध्यम से प्रोजेक्ट को लांच और इनोग्रेट भी किया है एक्सलेंसी विजय दिवस के तुरंद बात आज की हमारी मुलाकात और अधिक विशेश महत्वर रखती है एंटी लिबरेशन फोर्सिस पर बंगलादेश की अध्यासिक जीत को आपके साथ विजय दिवस के रूप में मनाना हमारे लिए गर्व की बात है आज जब बंगलादेश आजादी के 49 वर्स मना रहा है मैं दोनों देशों के शहीदों को जिनोंने अपने प्राणों की आहूती दी स्रद्धा पुर्वग नमन करता हूँ बिजय दिवस के अउसर पर कल मैंने भारत में राष्टिय समर्समारक में स्रद्धा सुमन अर्पित किये और एक स्वरनिम बिजय मशाल प्रज्वलित करी ये चार बिजय मशाल पूरे भारत में ब्रह्मन करेगी और हमारे शहीदों के गाउं गाउं ले जाए जाएगी 16 दिसंबर से हम स्वरनिम बिजय वर्ष मना रहे हैं जिसमें भारत भर में कई कारकम आयोजित किये जाएंगे एक्सलेंसी मुझीब वर्षों के अवसर पर में सभी भारतियों की और से आपको बधाई देता हूँ अगले वर्ष बांगलादेश टियात्रा के निमंत्रन के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ आपके साथ बंग बंदू को स्रद्दांजली अर्पित करना मेरे लिए गर्व की बात होगी एक्सलेंसी बंगलादेश हमारी नेवर हुड फरस्ट निती का एक प्रमुख स्तम्भ है बंगलादेश के साथ समंदों में मजबूती और गहराई लाना मेरे लिए पहले दिन से ही विशेश प्रात्विक्ता रही है ये बात सही है कि वैश्विक महामारी के कारण ये वर्ष बहुत ही चुनावती पुन रहा है लेकिन संतोस का विशे है कि इस कठीन समय में भारत और मंगलादेश के बीच अच्छा सहयोग रहा चाहे वो दवाईया या मेडिकल इक्विप्मेंट हो या फिर हेल्थ प्रोफेशनल के साथ काम करना हो वैक्सिन के खेत्र में भी हमारे बीच अच्छा सहयोग चल रहा है इस सिलसले में हम आपकी आवशक्ताओं का भी विशेश ध्यान रखेंगे सार्क फ्रेमबर के तहट बंगलादेश के योगदान के लिए मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ स्वास्त के अलावा अन्यक्षेत्रों में भी इस वर्ष हमारी विशेश साजेदारी निरंतर आगे बढ़ती रही है लैंड बॉर्डर ट्रेड में बाधाओं को हमने कम किया दोनों देशों के बीच कनेक्टिवीटी का विस्तार किया नए साधनों को जोड़ा यह सब हमारे समंधों को और अधिक मजबुत करने के हमारे इरादों को दरसाता है एक्सलेंसी मुझीब चिरंतर बंग बंदू का संदेश इटर्नल है और इसी भाव से हम भी उनकी लिगसी का सम्मान करते हैं आपके उत्तम नेत्रुतों में बंग बंदू की लिगसी स्पष्ट रुप से जलकती है साथ ही हमारे द्वीपक्षिय समंदों के लिए आपकी नीजी प्रतिवित्ता भी स्पष्ट है यह मेरे लिए गर्व की बात है कि आज आपके साथ बंग बंदू के सम्मान में एक डाग टिकट का विमोचन और बापू और बंग बंदू के उपर एक डिजिटल प्रदर्शनी का उधाटन करने का मोका मिल रहा है मैं आशा करता हूँ कि बापू और बंग बंदू की प्रदर्शनी हमारे युवाओं को प्रेरणा देगी इसमें एक विशेज सेक्षन कस्तुर्बा गांधी जी और पूजनिय बौंगो माता जी को भी डेडिकेट किया गया है एक्सेलेंसी अब मैं आपके ओपनिंग रिमार्स आमंत्रित करना चाहूंगा यूर एक्सेलेंसी श्री नरेंद्र मोधी प्राइम मिनिस्टर अप इंडिया बॉप इस्टिंडित में ब्राइमन आपॉर्य ऑफार स्थित नाम अब जडियंगा श्राइमा यूज्गों तो में बल्सांट का लूजनी नामुपर आफू इंडिया लूज के इंडियों ऑप्रियू कि टून इनाय के इंडियों इंडिय खुजब टॉली टूज परिग् कर दो कर दो खूह जारता हैं, भॉंगभर बांग सहीं बेदीफ जार्टीड जालग मुझीब रखम भॉजिब रह्मान हैं, पॉयूस दिनामिक लीडरिशिक बॉड़्के लात बॉड़ाइवे हैं लेंस फॉय बैट एंट फॉयूस्य बार्थ चरिजात हैं, हो लेखार वी अंच्वारी एंच्वारी और को प्रिया वाल बुल्ध ठीजकितर अगाल ऑन्या लिए न गॉने इच्थे लिए प्रॉप्ट गॉन खूल गॉने खूल दिός ऑ जी अग्जार टीजिए पिर इन देगे विए कि अटो में अंच्झेंघ को पिर नहीं कर दो दिए था एंच्छ अबतो लोन्याव इस पर लिए मेरेे ऐसलिए पाकसितानी स्थाथिस और अप्ट जाते हैं जाते हैं जाते हैं मादर राज प्रत फ्राइपा सिर्ड मादर थे जाते हैं करिनल अशोक तारा समजह गुझ बश्ती। लिखका ठाली खाली डिखका किसी डिल्ष्ट का मेंrice लिखका किने बंदा पाकिस्तानी पॉर्स अगजेशम्ड़ुड़ तुलिखका बाली ठाली भॉर्ट अबट्रुट छिल्ड़ टेसींग प्रिकित विख दरीजिए करूंग एप दिसेमिब्गर कोई सब्सक्राइस करनि करन्या टो चेटीड जा एंड टीब करनल कि विघ एंड इंड गूंग कि पोप्ट लिजिए ग्रॉ फिदिए टुछ टीग करनला है एंड टीजिर या एंड्या या जीडिएफ टीडिड एंग अजल और अजल और अजिव व्लिव और अज्टिय प्रामि यंट्री नीज थैंड़राग्स अजय प्रिमी अजय तॉफ्रू अट्वर जानगे फिवर्ब गाइधश्व यज और वार्द धर में था टूट्वरेंद को युडिय झालिज और अपर टेयर इंट्वर्ट इस ज we have spoken with realy over video conference a number of times in between from the broodland much has changed since then mother of the dead we are all got the world have witnessed an upheaval and mankind's ability up to counter the unknown has been put to the test millions of lives have been lost औरल यस्टcji और स्त्राइभ पुस्त स् attic तो ह्ार जयान आप्र जबू और इस स्फार्ट और छोगे-व लेग दो गूं। एपस्ट सोस्ट्ब टो आर प्र में तो बंका एंड-क अगर जाए सिर इंघक verste ये ये इम एंड ये विछ नुटार इस आफ तर बीज़ से बिलाटर दूब्स ए प्रहुएट अब टूब्स एस तरीज टीजिव अपर दिर्टर कोपर शूब बाट थार्या कोपरिश तूरी प्रुब ये इस पर दिर्ट तूर इस विछ विद्ट एंड टूर्स फ्रट चापकरिब बादी एिसे हुआ, इस प्रिय रिगिए राई बाद पाद चॉपराइगाना चॉपराइट ऑन्ष दो फजर प्यूव कर दोलिग और अजर साथ कोपराइश्या प्यूवि रिधिक का छोब फ्र ख बाद पर चॉपरिजिद नियु ख़िए इन रुबनावन प्र ब्रोदेस ऑनर इनितिव अपनियर पर्भारत बाड में केया जब आटाइए कन आटाइब। ली इनन और शेल्ट रोल अ गलोब खर इन तेम आट्ब एकोनी रोगर फ्री ऑड़िस के to offset the economic and social impacts of the pandemic we have expanded social safety net coverage providing assistance to more than 25 million people since detection of the virus in early March extensive measures have been put in place to contain the second wave of the pandemic as a result our economy has sustained an upward growth trend despite widespread disruptions in the international supply chain and decline in consumer demand we happily recognize the growing dependency of the economies of Bangladesh in India a good number of Indian nationals are employed in the manufacturing and service sector of Bangladesh and our remittance earners for India on the other hand India receives its highest number of tourists and medical patients from Bangladesh I believe both countries can move up the global and regional value chains by further integrating our economies taking advantage of available synergies our ongoing connectivity initiatives our catalysts in this regard a prime example is the resumption of Chila Hattie hold the body rail link which we will inaugurate today honorable Prime Minister our relations have embarked on a landmark moment Bangladesh is on the of celebrating 50 years of an independent nation Bangladesh and India are also stepping into the 50th year of establishment of diplomatic relations further we are celebrating 100 birth anniversary of the father of the nation Bambamundu Sheikh Mujibur Rahman just a few months ago we concluded celebrations of the 150th birth anniversary of your father of the nation and Mahatma Gandhi and Mahatma Gandhi in Bangladesh we released a special postal stamp as a mark of tribute to Babuji I understand today we will be inaugurating a stamp issued by the Postal Department of India in honor of Bambamundu I convey my sincere gratitude to you and your government for so spontaneously coming together to mark these important occasions with joint celebrations we have chalked out joint programs throughout the coming year in cities worldwide to commemorate our inseparable linkages in Bangladesh's liberation war of 1971 the crowning glory of our joint commemoration would be your presence in Dhaka for the celebrations on 26th March 2021 I thank you Your Excellency Sheikh Hasina Prime Minister of the People's Republic of Bangladesh Prime Minister Sri Narendra Modi ji Honourable ministers and distinguished guests As we commemorate the historic Muji Bursho I have the honor to invite the honorable prime ministers of Bangladesh and India to jointly unveil the commemorative stamp on Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman I request the two prime ministers to press the launch button Excellencies To honor the contributions of the two of the greatest leaders of the last century Mahatma Gandhi and Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman I request both the prime ministers to jointly inaugurate the Bangabandhu Bapu Digital Exhibition by pressing the launch button We will now witness a short video marking this inauguration Two extraordinary men at different times in history changed the destiny of their people One adopted Ahimsa while the other embraced the power of his language to fight against operation and tyranny Their iconic struggle and conviction led to the liberation of their countries from the inhuman despotic and ruthless forces This is a story of their resilience and unflinching spirit as they led their people to freedom and liberation Bungabandhu Bapu is a story of India and Bangladesh showcasing the bond of blood Shared sacrifices that unite these two great nations Bungabandhu Bapu Digital Exhibition is curated with 21 walls of information And over 100 points of digital engagement The experience begins with the introduction wall that highlights the theme of the exhibition And the exemplary status of these two inspiring leaders in the eyes of the world via testimonials Some of the noteworthy installations are The meeting wall Based on the day the two leaders met in August 1947 It displays probably the only photo in the world that has both Bungabandhu and Bapu in one frame A holographic time machine layers historical photos with a timeline and provides a unique interface to the users to reference their time and lives The salt march led by Mahatma Gandhi is considered by the time magazine to be amongst the three most important movements in the modern history While the Bungabandhu speech of 7th March is in the memory of the World Register of UNESCO Jallianwala Bagh and the Genocide Tunnel The pain, suffering and the agony endured by the people are presented through the Jallianwala Bagh and the Genocide Tunnel The brutal use of force by General Dyer in Jallianwala Bagh and the Pakistani army was to suppress the legitimate movement of people against subjugation, brutality and violence The triangle of engagement provides a 360 degree view of the historic locations A robotic signature of Bungabandhu and Bapu And the favourite music of the two leaders being played in the background The exhibition speaks the language of today, i.e. technology And provides a unique experience to the visitors It encourages the youth to emulate the inspiring values of the two great leaders Respect the sacrifices of the martyrs And appreciate the spirit of freedom that we all enjoy today Bungabandhu Bapu A shared vision of India and Bangladesh Excellencies, the Chillahati-Haldibari rail link not only connects Assam to Bangladesh via West Bengal But also serves as an inspiring symbol of the ever-increasing people-to-people links between our two countries It is my privilege to invite both the Prime Ministers to jointly inaugurate this project by pressing the launch button Let us now witness a short video on this landmark project India and Bangladesh share a long-standing camaraderie The Prime Ministers of both the nations are working to further flourish the relations between the two neighbouring countries through trade and travel As part of this vision, various developmental steps have been taken in the recent past Adding to the progress made in strengthening the bond Both the countries are reviving a railway link Which was once operational till 1965 The reopening of the Chillahati-Haldibari route is expected to encourage economic and social developments of the people of both the nations With the transit facilitation of goods and passengers traffic to and fro between Bangladesh and India Enhancing accessibility to the main ports and dry ports across land borders to support the growth in regional trade For this purpose, construction of a broad gauge link from Haldibari in India to Bangladesh border has been carried out by Indian railways Similarly, Bangladesh Railway has also upgraded and made the missing tracks from Chillahati to Indian border Chillahati-Haldibari Rail Link is the fifth railway link becoming operational between India and Bangladesh Nurturing the social, trade and cultural bonds between the people of both the nations This is the restoration of not only an old rail link But the lifelines of India-Bangladesh relationship Under the able leadership of our Prime Ministers Long live India-Bangladesh friendship Thank you Thank you Thank you Thank you Excellencies It is my privilege to announce that as a testament of the rapidly growing mutual cooperation between the two countries India and Bangladesh have also signed seven agreements in the areas of hydrocarbons, agriculture, textiles, community development, elephant conservation and terms of reference on constituting a CEO forum Excellencies, this concludes the inauguration ceremony Thank you Thank you I know Thank you Thank you और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले